नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे ACS t10 Hungary के आज के दिन के तीसरे मुकाबले की। सीरीज़ का भी दोस्तों ये तीसरा ही मुकाबला है जो यहाँ पे खेला जाएगा team DEV versus team COB के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको दोनों ही टीम्स की प्लेइंग इलेवन बताऊंगा, साथ में उनके प्लेयर्स के स्टैट्स भी बताऊंगा, जिसकी हेल्प से आप ये अंदाज़ा लगा पाओगे कि आज के मैच में किस प्लेयर को कैप्टन बनाना सही रहेगा, किस प्लेयर को वाइस कैप्टन बनाना सही रहेगा, इसके अलावा कौन सा प्लेयर स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेगा और कौन सा प्लेयर ग्रैंड लीग के लिए। बस आपको वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है, पूरा देखना है अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहते हैं। बाकी दोस्तों जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद मेरी टीम में अगर कोई भी चेंजेस होते हैं किसी भी प्लेयर को लेकर, या फिर मैं अपनी टीम में कोई भी करता हूँ, या फिर आप चाहते हो कि जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्ट करूँ वो टीम आपको मिले बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फ्री में, तो उसके लिए आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा। अभी के समय तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी हमारे चैनल के साथ जुड़ चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो सबसे पहले बात की जाए यहाँ पे टीम DEV के प्लेइंग इलेवन की, तो इनकी ओर से आपको कशीफ सानी खेलते हुए नजर आएंगे। राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म फास्ट बॉलिंग कराते हैं। टी ट्वेंटी का इनको अनुभव है, तीन मैचेस टी ट्वेंटी में खेले जहाँ पे अस्सी रन इन्होंने बनाए हैं चालीस की एवरेज के साथ। चार ओवर की गेंदबाजी भी की है लेकिन विकेट मात्र इन्होंने एक निकाला है। यानी कि अगर ओपन करने आएंगे तो हम इस प्लेयर को अपनी टीम में पिक करके चल सकते हैं, अदरवाइज ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे अगर ये मिडल ऑर्डर के अंदर बैटिंग करते हैं तो। इन्हीं के साथ ओपन करने आ सकते हैं मुइजुल हसन जो कि एक राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म फास्ट बॉलिंग कराते हैं। टी टेन में तीन, टी ट्वेंटी में तीन मैचेस में चौवालीस रन इनके नाम है, चौदह की इनकी एवरेज है, नौ ओवर की बॉलिंग है, दो विकेट इनके नाम है। यानी कि ये कुछ ओवर की बॉलिंग करा सकते हैं, जिस कारण से यहाँ पर दोस्तों मैं इनको पिक करके चल सकता हूँ। Tahir Hafeez right hand batsman है, राइट आर्म स्पिन बॉलिंग कराते हैं। टी ट्वेंटी में तीन मैचेस में चौवालीस रन, चौवालीस की इनकी एवरेज है। रकीबुल रियाफत दोस्तों राइट हैंड बैट्समैन है, ऑफ ब्रेक बॉलर है। टी ट्वेंटी में चार मैचेस में तेईस रन, सात की इनकी एवरेज है, बारह ओवर की गेंदबाजी है, पाँच विकेट इन्होंने निकाले हैं। तो इनके पूरे चांसेस रहेंगे इस मैच में भी कि ये चार ओवर की बॉलिंग करें। हसीब अहमद दोस्तों राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कराते हैं। तो टी ट्वेंटी I में एक मैच खेला हुआ है जहां पर सिर्फ इनको एक ही विकेट मिला है और तीन ओवर की इन्होंने बॉलिंग की है। साद आकिब की बात की जाए, राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म स्पिन बॉलिंग कराते हैं। ACS में तीन मैचेस में अड़तीस रन, बारह की इनकी एवरेज है।
गोपाल साहा की बात की जाए, राइट हैंड बैट्समैन है, टी ट्वेंटी I में दो मैचेस में तीन रन, एक की इनकी एवरेज है। अहमद खान की मैं बात करूं, राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म फास्ट बॉलिंग कराते हैं, टी ट्वेंटी I में एक ही मैच खेला है जहां पे इनके नाम छः रन है, चार ओवर की गेंदबाजी भी है और विकेट भी इनके नाम दो है। उनुर जुकुल की बात की जाए, राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म फास्ट बॉलिंग कराते हैं, एसीएस में छः मैचेस में उन्नीस रन है, विकेट इनके नाम एक भी नहीं है। टी ट्वेंटी I में भी तीन मैचेस में चौबीस रन है, यहाँ पर भी इनके नाम विकेट एक भी नहीं है। आरिब अजहर की बात की जाए, राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कराते हैं, तो टी ट्वेंटी I में तीन मैच में एक विकेट इनके नाम है। और फरीस इकबाल की बात की जाए, राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म फास्ट बॉलिंग कराते हैं, टी ट्वेंटी I में तीन मैच में एक रन एक विकेट इनके नाम भी है। तो यहाँ पे देखिए जो प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे DEV की ओर से, वो यहाँ पे दोस्तों आपके लिए रहेंगे। कशिफ सैनी अगर ओपन करने आते तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, रकीबुल रियाफत इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आप चाहो तो अनुर उजगल को ट्राई कर लेना। तो देखा जाए तो DEV की टीम मुझे काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर नज़र आ रही है, क्योंकि इनकी टीम में काफ़ी ऐसे प्लेयर्स हैं जिन्होंने टी टेन के मैचेस नहीं खेले हैं। वहीं पे अगर मैं इनकी अपोनेंट टीम की बात करूँ COB की, तो ये एक स्ट्रॉन्ग टीम है। इनकी ओर से आपको जोगी सहगल खेलते हुए नजर आएंगे। राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म स्पिन बॉलिंग कराते हैं। एसीएस में आठ मैच में बंदे के नाम 223 रन है और चार विकेट है। इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, कैप्टन पिक करके चलेंगे आज के मैच में। रवि यादव की बात की जाए, राइट हैंड बैट्समैन है, लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलिंग कराते हैं, नौ मैचेस में इकतालीस रन है, इनके नाम एक विकेट है। टी ट्वेंटी I में भी तेईस मैचेस में तीन सौ अड़तालीस रन नौ विकेट है, यानी कि आज के मैच में भी आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों करते हुए नजर आ जाएंगे। तो आप चाहो तो इनको यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। शेख रसीक की बात की जाए, ये भी एक राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कराते हैं। एसीएस में नौ मैचेस में तीन सौ छत्तीस रन, अड़तालीस की इनकी एवरेज, दस विकेट यहाँ पे इनके नाम है। सत्यदीप की बात की जाए तो ये भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, क्योंकि एसीएस में चौबीस मैचेस में दो सौ बत्तीस रन, चौदह की इनकी एवरेज है, ग्यारह ओवर की बॉलिंग है जहां पर तीन विकेट इनके नाम है। संजय कुमार की बात की जाए, राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कराते हैं। एसीएस में पंद्रह मैचेस में एक सौ सात रन, ग्यारह की एवरेज, सात विकेट इनके नाम है। संतीस इनकौती की बात की जाए, राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कराता है। एसीएस में दस मैचेस में अठहत्तर रन, पंद्रह की एवरेज, नौ विकेट इंपॉर्टेंट है आज के मैच के लिए। विष्णु की बात की जाए तो राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कराते हैं। एसीएस में पंद्रह मैचेस में पचहत्तर रन है, पच्चीस की इनकी एवरेज है, विकेट एक है। भवानी अदपाका की बात की जाए, राइट हैंड बैट्समैन है, ऑफ स्पिनर है, एसीएस में तेरह मैचेस में दस विकेट इनके नाम है। हाफिजुल्लाह की बात की जाए, राइट हैंड बैट्समैन है, एसीएस में तीन मैचेस में विकेट एक ही है, लेकिन टी ट्वेंटी I में बारह मैचेस में एक सौ तिरासी रन, सत्रह विकेट इनके नाम है। जेरमी की बात की जाए तो एसीएस में दो मैच में आठ विकेट इनके नाम है। उस्मान महमूद की मैं बात करूँ, राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म फास्ट बॉलिंग कराते हैं, एसीएस में दो मैच में तीन रन, इनके नाम है। तो देखिए इनकी ओर से आपके लिए जो प्लेयर्स इंपॉर्टेंट रहेंगे वो जोगी सहगल रहेंगे, इसके अलावा शेख रसीक इंपॉर्टेंट रहेंगे, सत्यदीप इंपॉर्टेंट रहेंगे, संजय कुमार इनाकोटी इंपॉर्टेंट रहेंगे, भवानी यहाँ से इंपॉर्टेंट रहेंगे और जेरेमी। तो ओवरऑल यहाँ पे सात खिलाड़ी ऐसे हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं सीओबी की ओर से, अगर ये सारे ही प्लेयर्स खेलते हैं तो। आपको मैंने वैसे ही बता दिया कि डीईवी की जो टीम है वो थोड़ी सी कमज़ोर रहेगी, क्योंकि इनके काफ़ी ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको ईसीएस का अनुभव नहीं है और इनके प्लेयर्स के स्टैट्स भी मुझे इतने कुछ खास लगे नहीं हैं। तो वीडियो के अंदर मैंने आपको यहाँ पे दोनों ही टीम्स के प्लेयर्स के स्टैट्स बताए हैं। तो अगर आपको ये वीडियो इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो फटाफट से वीडियो को एक लाइक कर दें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लीजिएगा। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्ट करूंगा, वो टीम आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे। अभी के समय तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो सबसे पहले चलते हैं दोस्तों स्कोर कार्ड की ओर, जहाँ मतलब ऐप की ओर, जहाँ पर आपको कमाल का टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करके दिखा देते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में आपके सामने चार से पाँच ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है यहाँ पे दोस्तों महमूद कासिफ का, जो कि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी अगर आप एक बार चाहो तो इनका रिकॉर्ड आपको मैं दिखा दे सकता हूँ। तो तीन मैचेस में अस्सी के आसपास रन है इनके नाम, तो कोई खास रिकॉर्ड इनका है नहीं। तो यहाँ पर अश्वत्थ नारायण आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, ये आपको बॉलिंग भी करके देंगे अगर ये विकेट कीपिंग यहाँ पे नहीं करते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से एकमात्र आपके लिए जो विकेट कीपर यहाँ से इंपॉर्टेंट है वो है अश्वत्थ नारायण है। तो हम दोस्तों यहाँ पे इनको ही पिक करके चलेंगे, बाकी किसी भी अनदर विकेट कीपर को यहाँ पे ट्राई नहीं करेंगे। बैटिंग की बात की जाए तो आपके सामने यहाँ पे शेख रसीक की पिक नज़र आएगी, आपके सामने हफीज़ुल्लाह की पिक नज़र आएगी, इसके अलावा आपके सामने हसीब अहमद की पिक निकल आएगी। जोगी सहगल सिलेक्शन देखा जाए बाईस परसेंट है आज के मैच में हमारे लिए बेस्ट ऑप्शन है कैप्टनसी के, इसीलिए इनको पिक करेंगे। इसके अलावा और भी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स को यहाँ पे देख लेते हैं। एक तो यहाँ पर कशिफ सैनी, ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इनका भी सिलेक्शन काफ़ी कम है। तो यहाँ पर हमें एक और बैट्समैन अभी पिक करना है, तो बाकी प्लेयर्स के स्टैट्स आपको फिर से एक बार रिवाइज करा देते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए शेख रसीक के नाम नौ मैचेस में तीन सौ छत्तीस रन दस विकेट है, इंपॉर्टेंट है, इनको पिक कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे। बाकी यहाँ से आपके सामने पिक निकल के आएगी हसीब अहमद की, आप एक बार इनका रिकॉर्ड देख लीजिए।
तो हसीब अहमद तो शायद यहाँ पर एक मैच में एक ही विकेट है, इतना कुछ खास है नहीं। बाकी जो इनका हफीजुल्ला का रिकॉर्ड भी इतना खास है नहीं। तो यहाँ पर जो तीन बैट्समैन पिक किए हैं वो मैंने रसीक सहगल और यहाँ पे दोस्तों के सैनी है। इसके अलावा यहाँ पर आपके सामने यू महमूद भी इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी आपके सामने वी वासुदेव और आर कुमार यादव की पिक है। तो वी वासुदेव के नाम पंद्रह मैचेस में पचहत्तर रन, सात ओवर की गेंदबाजी, ये विकेट है। और बाकी यहाँ से और कोई इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। तो तीन ही बैट्समैन यहाँ से मुझे जो इंपॉर्टेंट लगे वो आपके लिए यहाँ पे रसीक सहगल और यहाँ पे दोस्तों सैनी। ऑलराउंडर सेक्शन से एक प्लेयर है श्रीनिवास मांदली, अगर खेलता है तो बता दूंगा आपको पिक करना चाहिए या नहीं। इसके अलावा मुइजुल हसन पिक कर लेते हैं, सिलेक्शन काफ़ी हाई है इनका। इसके अलावा टी हफीज़ हैं आपके सामने यहाँ पे। ऑलराउंडर सेक्शन में कोई मुझे इतना बड़ा नाम नज़र नहीं आ रहा है जिसको मैं पिक करना चाहूँगा। और रहमान है, उबैद रहमान, इसके अलावा यहाँ पर अबुद्दीन है। बाकी टी हफीज़ आप जेरमी को ट्राई कर सकते हो, यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाएंगे आपके लिए, चार आठ विकेट है इनके नाम। इसके अलावा मुइजुल हसन को मैंने पिक कर लिया, ताहिर हफीज़ हैं यहाँ से, बाकी उनजुकुल हैं यहाँ पे। और नीचे से अगर बात की जाए जरमी आप ट्राई कर सकते हो यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे टी हफीज़ की जगह पर जरमी के साथ ही जाऊँगा। बाकी यहाँ से और कोई इंपॉर्टेंट है नहीं जिसको हम सेलेक्ट कर सकें। दो ही ऑलराउंडर यहाँ से इंपॉर्टेंट है जिनको पिक किया है मैंने। अगर इस मंदली खेलेंगे तो बता देंगे इंपॉर्टेंट रहेंगे या नहीं। बॉलिंग से देखिए आपके लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्लेयर नजर आएंगे, उजुकुल इंपॉर्टेंट रहेंगे, अल्बिन जोकब अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, अमल जोकब नाम है, माफ़ कीजिएगा। बाकी यहाँ पर देखिए आपके लिए और जो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं जैसे कि एस इनाकोती। इसके अलावा यहाँ पर और आपके लिए देखा जाए तो आशुतोष माथुर इंपॉर्टेंट रही हैं, भवानी यहाँ से इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके अलावा यहाँ पे अरुण वेंकटराजन है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इकबाल आप चाहो तो सिलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर सुलेमान महमूद कोई इतना कुछ खास है नहीं। तो एक प्लेयर हमें यहाँ पर और सेलेक्ट करना है, संजय कुमार को मैं ढूंढ रहा हूँ कि ये संजय कुमार कहाँ पर हैं, ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। और रवि यादव अगर मिलते हैं आप इनको ट्राई कर सकते हो। तो देख लेते हैं यहाँ पर, यहाँ पर तो संजय कुमार नहीं है, तो सी ओ बी के संजय कुमार यहाँ पर है, इनको भी करेंगे। बाकी आप रवि कुमार यादव को लेना चाहो तो यहाँ पर ट्राई कर सकते हो एफ इकबाल की जगह पर, लेकिन ऑलरेडी हम सात प्लेयर पिक कर चुके हैं, तो आप चाहो तो यहाँ पे दो विकेट कीपर ले सकते हो, काशिफ को यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। तो देखा जाए हमारे दोस्तों टीम जो है वो यहाँ पे रेडी हो चुकी है, सारे ही इंपॉर्टेंट प्लेयर्स को हमने यहाँ पे कवर अप कर लिया है। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि सी ओ बी एक स्ट्रॉन्ग टीम है, तो सात खिलाड़ी मैंने इनकी टीम से पिक किए और डी ई वी की ओर से मात्र मैंने चार खिलाड़ियों को पिक करके रखा है। कॉम्बिनेशन की बात की जाए, दो विकेट कीपर, चार बैट्समैन, दो ऑलराउंडर, तीन बॉलर का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। बात करूँ अगर यहाँ पर मैं कैप्टनसी एंड वाइस कैप्टनसी की, तो कैप्टनसी हमारे जोगी सहगल को जाएगी, वाइस कैप्टनसी एस रसीक को जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर और कोई ऑप्शन इतना बेहतर नहीं है जिसे मैं कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकूँ। तो मेरी दोस्तों टीम जो है वो यहाँ पे रेडी हो गई है, इसको सेव कर देते हो और एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लीजिए। तो दोस्तों सेम टीम के साथ स्मॉल लीग ज्वाइन करेंगे, सेम टीम के साथ दोस्तों ग्रैंड लीग ज्वाइन करेंगे। तो एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लो, जहाँ पर भी आप इन्वेस्ट करें वहाँ पर जाकर आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर हमारी इस टीम से कोई भी प्लेयर नहीं प्ले करता है आफ्टर लाइन पे टॉस के बाद, या दोस्तों जो हमारी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी।
अभी के समय तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन, कमेंट दोनों जगह पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हो। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस करिए ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लीजिए। तो मिलेंगे आप सभी लोगों से जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो में एक और नए मैच को कवर करते हुए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।